शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। मंगलवार की रात पांचपावली के क्वारंटाइन सेंटर में रह रहे लोगों के तोड़फोड़ से हलचल मच गई है। यह पहली बार नहीं है कि किसी क्वारंटाइन सेंटर में लोगों का हंगामा होगा। इससे पहले भी एमएलए हॉस्टल में भी लोगों ने इस तरह का हंगामा किया था और सभी सड़कों पर उतर आए थे। दरअसल इन क्वारंटाइन लोगों के आक्रोश का कारण इनके सेंटर में होने वाली असुविधा है। इन्हें समय पर खाना नहीं मिलना, अस्वच्छता, रहन-सहन और अन्य सहूलियत की शिकायत यहाँ पर रह रहे लोगों ने पहले भी की है।
Corona वायरस जैसी महामारी से बचने के लिए सुरक्षा, स्वच्छता और सावधानी का ध्यान रखना जरूरी है, जिससे इस बीमारी से बचा जा सके। जिस क्षेत्र में corona संक्रमित पाया जाता है, उस क्षेत्र को प्रशासन द्वारा सील कर संक्रमित लोगों के संपर्क में आए लोगों को क्वारंटाइन सेंटर में 14 दिन के लिए रखकर परीक्षण किया जाता है। क्वारंटाइन सेंटर में वो सभी सुविधा दी जा रही है जो एक स्वच्छता को दर्शाती है, ऐसा प्रशासन का विश्वास है। लेकिन सेंटर में रह रहे लोगों के हंगामे और आक्रोश ने इसे गलत साबित कर दिया है। प्रशासन ने इस ओर ध्यान देने की जरूरत है ताकि पांच पावली में मंगलवार को हुआ हंगामा लोगों द्वारा फिर न दोहराया जाए।